पत्थरवाजी करने वाले पत्थरवाज ये समाज के दुस्मन है कोई भी हो पत्थरवाजी कोई साधरन अपराद नहीं कि कहीं से भी उठा और पत्थर दे दिया उससे लोगों की जान भी जा सकती है लेकिन उससे भय और आतन का माहौल पैदा होता है भगदर मचती है अवेवस्थाएं होती है मद्प्रदेश में रूला रहेगा कानून का राज इस तरह के अपराद ही साधरन अपराद ही नहीं है इनको छोड़ा नहीं जाएगा लिए भी तो मामूली सी कारवाई होती थी अब हम कड़ी सजा का प्रावधान करने के लिए कानून बना रहे हैं लेकिन केवल पत्थरवाजी नहीं कई बार उत्पाती सार्वधनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हैं आग लगा देते हैं सार्वधनिक संपत्तियों के साथ साथ व्रक्तिकत संपत्तियों को भी नुकसान पहुंचाये जाता है किसी की दुकान में आग लगा दी किसी कहां तोड़ फोड़ कर दी अब या चम में अपराद है सांति पूर्ण धंग से कोई अपनी बात कहे वो लोकतंतर उसकी इजाज़त देता है लेकिन आग लगा दो तोड़ फोड़ कर दो पत्थर चला दो, इसकी इजाजत किसी को नहीं दी जा सकती और इसलिए भारती जनता पारिटी की सरकार ने ये तैकिया है कि सार्वजनिक संपत्ती को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ नक्यबल कड़ी कारवाई करेंगे बलके सार्वजनिक संपत्ति को अगर कोई नुकसान पहुँचाता है तो सजा के साथ साथ संपत्ति को जो नुकसान होगा वो उससे बसूल किया जाएगा उसकी संपत्ति को रास्तात करना पड़े तो रास्तात करके बसूली करेंगे